नमस्कार दोस्तों, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ nimbu ka Khatta meetha Achar। और ये अचार बहुत ही चटपटा होता है और सिर्फ 15 मिनट में बनके तैयार हो जाता है। आप इसे 3 साल तक स्टोर करके खा सकते हैं। तो चलिए अचार की रेसिपी को शुरू करते हैं। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें मेरी टेस्टी और हेल्दी रेसिपी देखने के लिए। यहाँ पे मैंने लिया है नींबू और ये नींबू लगभग 10 से 12 नींबू हैं। इसे मैंने सबसे पहले अच्छे से वॉश किया है, उसके बाद कॉटन के कपड़े से पोंछ लिया है, क्योंकि जब अचार को ज़्यादा दिन तक स्टोर करके रखना होता है तो उस अचार में आपको बिल्कुल नमी नहीं रखनी है। तो ये देखिए, इस तरीके से हम दो पीसों में नींबू को कट कर लिए हैं। कट करने के बाद मैं क्या करूँगी कि 3 से 4 नींबुओं को लूँगी और इसका रस निकाल के अलग रख लूँगी। यहाँ पे देखिए, हम इस तरीके से रस को निकाल लेते हैं नींबू के। और ये अचार बहुत ही चटपटा और स्वादिष्ट बनता है। आप किसी भी तरह के पराठे हों उससे खाएं, बहुत ही लाजवाब लगता है। तो देखिए, यहाँ पे मैंने नींबू के रस को निकाल लिया है, इसे एक साइड में रखते हैं। और अब मैं क्या करूँगी कि जो नींबू के बीज हैं उसे मैं इस तरीके से निकाल लेती हूँ। आप चाहें तो बीज के साथ भी ये अचार बना सकते हैं, पर जब हम इसे खाते हैं और बीच में बीज आते हैं तो बीज का जो टेस्ट होता है वो बहुत कड़वा होता है, तो फिर अचार का मज़ा ख़राब हो जाता है। इसलिए आप इस तरीके से थोड़ा सा टाइम लगेगा, अगर आप बीज को निकाल लेंगे तो अचार बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगा। आप देख पा रहे होंगे, इस तरीके से आपको बीज को निकाल लेना है। जितने बीज निकल पाते हैं उतने निकाल दीजिए। और ये अचार खट्टा मीठा होता है तो बहुत ही चटपटा लगता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पे देखिए, इसी तरीके से मैंने सारे बीज को निकाल लिया है। बीज को निकालने के बाद हम क्या करेंगे, बीज को फेंक देंगे, क्योंकि बीज को हमें अचार में यूज़ नहीं करना है, तो इसे हम फटाफट फेंक देते हैं। ये देखिए, और बीज को फेंकने के बाद मैं इस जो नींबू मैंने लिया है इसे मैं फिर से थोड़ा सा छोटे पीसों में कट करूँगी। आप चाहें तो बड़े पीस में भी अचार को बना सकते हैं, पर खाने में आसानी होती है जब अचार के पीस छोटे होते हैं। यहाँ पे मैंने भगोने में 1 से 1.5 गिलास पानी लिया है और उसमें इस तरीके का स्टेनर रख दिया है और उस पे नींबुओं को रख दिया है। हमें नींबुओं को पकाना है, लेकिन बिल्कुल इसे भाप पे ही पकाना है, इसे पानी से बिल्कुल दूर रखना है। तो यहाँ पे देखिए, मैंने रख दिया है गैस पे और इसे ढक दूंगी। 10 मिनट के लिए मैं इसी तरीके से पकने दूंगी। आपके पास अगर कोई जाली वाली थाली है तो आप उस पर भी नींबुओं को इस तरह की से फैला के और बॉयल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, मैं कट करके दिखा रही हूँ, नींबू बहुत ही अच्छे से 10 मिनट में पक के तैयार हो गए हैं और बस इसी तरीके से हमें पकाना है। ये देखिए, अब इसे एक साइड में रखते हैं और फ्राइंग पैन में 1.5 कप चीनी डाल।
तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप चीनी लिया था और इसी कप से मैंने पौना कप पानी डाल दिया है। तो लगभग यहाँ तक मैंने पानी डाला है इस कप से और बस इसमें बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। नींबू खट्टा होता है इसलिए मैंने चीनी की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा रखी है। और इसे चला लेंगे और चीनी के घुलने का वेट करेंगे। तो इस तरीके से चलाते हुए चीनी को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे इसमें। और हमें थोड़ी सी चिपचिपी सी चाशनी बनानी है, बहुत ज़्यादा इसे उबालना नहीं है। तो देखिए यहाँ पे थोड़ी सी चिपचिपी सी चाशनी बन गई है और चीनी बॉयल हो गई है। तो मैंने इसमें भुना जीरा पाउडर डाला है। उसके बाद मैंने डाल दिया है Garam Masala और अब डाला है मैंने काली मिर्च का पाउडर। इसके बाद मैं डालूंगी Kashmiri Lal mirch टू टेबल स्पून। तो आप इस तरीके से मसालों को डालें और अब डाल देती हूँ मैं नमक और यहाँ पे थोड़ा सा काला नमक। तो इन सारी चीज़ों के साथ जो अचार है बहुत ही चटपटा बनेगा। और ये देखिए इसे डालने के बाद भी हम थोड़ी देर तक इसे इसी तरीके से चलाते हुए पका लेंगे, लगभग एक से दो मिनट। तो देखिए यहाँ पे इस तरीके से चलाते हुए पका लेते हैं ताकि जो सारे मसाले हैं इसमें अच्छा सा टेस्ट आए। इसके बाद मैं डाल देती हूँ नींबू का रस और नींबू का रस डालने के बाद भी हमें थोड़ी देर तक पकाना है। तो लगभग एक मिनट तक नींबू का रस डालने के बाद भी मैंने पका लिया है। तो ये देखिए जो हमारा ये अचार की चाशनी है वो बनके तैयार है। तो मैं डाल देती हूँ इसमें नींबुओं को और इसे डालने के बाद हम इसमें चला लेंगे और लगभग दो से तीन मिनट तक इसी तरीके से मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे ताकि जो नींबू का अचार है बहुत ही अच्छा बनके तैयार हो और इसका जो खट्टा मीठा टेस्ट है बहुत ही अच्छे से इसमें अंदर तक जाए। अब मैं लास्ट में हींग डाल रही हूँ, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है हींग का, तो हींग ज़रूर डालेंगे। अब ये हमारा अचार बनके तैयार है। गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इसे सर्व कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने एक बाउल में इस अचार को निकाल लिया है। बहुत ही अच्छा टेस्ट है इसका, आप रोटी से खाएं या फिर पराठे से, बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप इस अचार को एक एयर टाइट डब्बे में भर के 3 साल तक रख सकते हैं, पर डब्बे को अच्छे से धोएं और अच्छे से पोंछ लें। मेरी ये नींबू के अचार की 15 मिनट में बनने वाली रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। बाय बाय दोस्तों।